तो फ्रेंस आपने कभी बैगन और पालक की सबजी बाजड़े के रोटी के साथ खाया है अगर नहीं तो आप इस रेस्पी को एंड तक जरूर देखिए और रेस्पी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए हलो फ्रेंस मैं हूरेनू और स्वागत है आपका मेरे चैनल में तो चलिए इसे बनाना इस्टार्ट करते हैं इसे बनाने के लिए हमने ले लिया है आधा किलो पालक पालक को धो करके काट लिया है साथी में हमने तीन मीडियम साइज के आलू और दो बैगन को भी काट कर रख साल city।- hè हरी मटर एक टुकडा अधरक हो 10-12 लासोन की कली जिसे हम कूट कर इस्तिमाल करेंगे तडका में हम इस्तिमाल करेंगे पंचफोरन और दो लाल मिर्च एक कडाई में हमने 2 चमत तेल गรम कर लिया है इसमें पच फोरन, लाल मिर्च और अद्रक लासुन कुटाग वद डाल कर मिक्स करेंगे और इसे 1 मिनट भूनने के बाद इसमें आलू डालेंगे आलू डाल कर अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसमें डाल देंगे एक चमच हींग, मटर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें डाल देंगे बैगन बैगन डालने के बाद इसे थोड़ी देर पकने देंगे आलू बैगन को थोड़ी देर हमने पका लिया है अब इसमें पालक डाल कर मिक्स कर लेंगे आधा चमज डालेंगे गरम मसाला दो बार इकटे हुए टमाटर और इसे एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढख देंगे तो इस तरह से बीच-बीच में इसे चलाते हुए आप बैगन, आलू और पालक को अच्छे से पका लीजिए टेस्ट के अनुसान नमक डाल देंगे और इसे ढख कर थोड़ी देर और पकने देंगे आलू बैगन और पालक अच्छे से पक जाने के बाद इसे हम खोल देंगे और इसे अच्छे से फैला देंगे और पानी सूखने तक इसे पकाएंगे पानी अच्छे से सूख जाने के बाद इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता और इसे मिक्स करेंगे अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे और ये लिजी फ्रेंस बहुत ही टेस्टी हमारा पालक और बैगन की सबजी बनकर तयार है और इसे आप बाजरे के रोटी के साथ खाए बहुत ही टेस्टी लगती है तो ज्यादा वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैं बाजरे की रोटी आपको नेश्ट वीडियो में दिखाऊंगी तो आपको मेरी रेस्पी पसंद आए तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलिए फिर मैं मिलूँगे किसी नई रेस्पी के साथ बाई बाई